हेलो दोस्तों, मैं CA Kushal Soni, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां हम लाते हैं आपके लिए बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस। आज इस वीडियो में Income Tax Act के एक सेक्शन के बारे में मैं आपको नॉलेज देने वाला हूं। Section 45 Subsection 5A जो बात करता है capital gains in case of joint development agreements. ये जो सब सेक्शन है section 5A section 45 में जो है, ये कोई बहुत पुराना सब सेक्शन नहीं है। सब सेक्शन को भी थोड़े एक दो साल पहले ही असेसमेंट ईयर 18-19 से Section 45 में डाला गया है। इस Subsection 5A को एक special tax regime in case of joint development agreements भी कहा जाता है। ये एक special tax regime क्यों है? क्योंकि इस सेक्शन में कुछ ऐसी स्पेशल चीज़ें हैं जो normal provisions of capital gain के हिसाब से नहीं चलती हैं। यहाँ पे कुछ स्पेशल सिचुएशंस हैं, तो उन सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए जो capital gain की टैक्सेबिलिटी है उसको आगे डेफर कर दिया जाता है एक पर्टिकुलर टाइम पे। तो यहाँ पे जो नॉर्मल capital gain की जो टैक्सेबिलिटी है, जैसे फॉर एग्जांपल capital gain लगता है at the time of transfer, तो इस सेक्शन में Section 45 (5A) में at the time of transfer capital gain नहीं लगता, इसलिए इसको special tax regime law में कहा गया है। असेसमेंट ईयर 18-19 से ये Subsection 5A Section 45 में इंसर्ट किया गया है। तो आइए देखते हैं Section 45 Subsection 5A जो बात करता है capital gain in case of joint development agreements क्या कहता है। अगर आप Section 45 (5A) का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपको तीन कंडीशन सबसे पहले सेटिस्फाई करनी पड़ेगी। सबसे पहली कंडीशन है कि जो असेसी होगा, जो असेसी सेक्शन का बेनिफिट लेना चाहता है वो असेसी या तो कोई इंडिविजुअल होगा या HUF होगी, और वो एक ओनर होगी या फिर वो पर्सन ओनर होगा लैंड या फिर बिल्डिंग का। यह है फर्स्ट कंडीशन। दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन जो Section 45 Subsection 5A को सेटिस्फाई करने के लिए आपको फुलफिल करनी पड़ेगी वो है वो इंडिविजुअल या फिर वो HUF जो एक ओनर है लैंड या फिर बिल्डिंग का, वो लैंड और बिल्डिंग ट्रांसफ़र करेगी किसको, एक बिल्डर को या फिर एक डेवलपर को जो रियल एस्टेट से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स बनाते हैं। तीसरी और लास्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन जो Section 45 Subsection 5A को सेटिस्फाई करने के लिए आपको कंप्लाई करनी है वो कंडीशन है कि दोनों के बीच में, दोनों कौन, एक एसएससी जो इंडिविजुअल भी हो सकता है, HUF भी हो सकती है, और दूसरी तरफ है एक डेवलपर या फिर एक बिल्डर जो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स बनाता है। इन दोनों के बीच में एक स्पेसिफाइड एग्रीमेंट होना चाहिए जिसको हम कहते हैं Joint Development Agreement. उस एग्रीमेंट में कंडीशंस लिखी होनी चाहिए कि इंडिविजुअल या फिर HUF अपनी जो लैंड है वो बिल्डर को दे रही है, to make construction on this land, ताकि वो उस लैंड पे कंस्ट्रक्शन करे। उसके बदले में जो डेवलपर है या बिल्डर है वो उस एसएससी को, इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ को कंसिडरेशन में क्या दे रहा है। नॉर्मली अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ पे जाएं तो इस तरह के Joint Development Agreement जब एग्जीक्यूट होते हैं तो मान लीजिए कोई एक्स पर्सन ने एक लैंड दी बिल्डर को कि आप लैंड ले लीजिए और इस पर एक रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट बना दीजिए, 200 फ्लैट्स इस पर बना दीजिए। तो यहाँ पे जो बिल्डर है वो एक्स को एक, एक कुछ पर्टिकुलर अमाउंट पे करेगा और ये भी हो सकता है कि एक्स उससे बात कर ले कि ठीक है ये पर्टिकुलर अमाउंट आप मेरे को दे रहे हैं, but out of those 200 flats for example twenty twenty five depend on the negotiation between the assessee individual and the builder. For example assessee says के मेरे को उसमें से 20 फ्लैट्स भी चाहिएंगे और दोनों के बीच में ये नेगोशिएशन डन हो जाती है और एग्रीमेंट साइन हो जाता है, इसको हम बोलते हैं Joint Development Agreement. तो जो एक्स है, जो इंडिविजुअल है या फिर एचयूएफ है, उसको क्या मिला? उसको एक तो पर्टिकुलर अमाउंट मिला कंसिडरेशन में और उसको उस 200 फ्लैट्स में से 20 या 25 फ्लैट जो भी डिसाइड हुआ है इन दोनों के बीच में वो मिले। तो यहाँ पे ये तीन कंडीशंस आपको सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है अगर आप section 45(5A का बेनिफिट लेना चाहते हैं, जो बात करता है capital gain in case of joint development agreements. अब बात करते हैं इस सेक्शन के मेन पॉइंट पे कि साहब capital gain जो टैक्सेबल होगा, सबसे पहले तो दोनों की टैक्सेबिलिटी की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बिल्डर या डेवलपर की बात करते हैं। बिल्डर और डेवलपर जब फ्लैट बना के बेचेगा तो वो उसकी बिजनेस income है, क्योंकि वो उसका नेचर ऑफ बिजनेस है, तो वो profit and gains of business और प्रोफेशन के हेड में जाके प्रॉफिट जो भी होगा प्रोजेक्ट से वो टैक्सेबल हो जाएगा बिल्डर के केस में। अब बात करते हैं वो इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ जिसने लैंड दी, उसके बदले में एक अमाउंट लिया और कुछ फ्लैट्स भी लिए, इसकी टैक्सेबिलिटी कब होगी? इसका टाइम ऑफ टैक्सेबिलिटी है कि जब जो अथॉरिटी है, फॉर एग्जांपल जो स्टेट अथॉरिटीज़ हैं जो completion certificate इशू करती हैं रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स के, तो जिस साल completion certificate इशू हो जाएगा, मतलब कि जिस साल प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा उस साल में ये अमाउंट जो भी प्रॉफिट होगा इस ट्रांजैक्शन पे, वो amount as a capital gain taxable हो जाएगा in the hands of individual या फिर एचयूएफ जिसने अपनी लैंड डेवलपर को डेवलप करने के लिए दी है। अब capital gain कैलकुलेट कैसे होगा, मतलब सेल कंसिडरेशन उस इंडिविजुअल या एचयूएफ के हैंड्स में आप क्या मानेंगे? सेल कंसिडरेशन इंपॉर्टेंटली दो चीज़ों को मिला के बनेगा यहाँ पे। सबसे पहला कंपोनेंट होगा stamp duty valuation on the date of Issue of completion certificate by the authority of the project. जिस समय पे completion certificate इशू हो जाएगा उस समय की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कंसिडर की जाएगी, प्लस वो एक्स्ट्रा कंसिडरेशन जो अमाउंट का है जो डेवलपर इंडिविजुअल को दे रहे हैं वो अमाउंट भी उसमें ऐड कर दिया जाएगा। तो इन दोनों को मिला के जो है वो टोटल कंसिडरेशन फॉर्म होगा for calculation of capital gains in the hands of individual और एच यू एफ। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ है कि स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन जो है वो जब हम ये वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कैलकुलेट करेंगे in the hands of individual, ये पूरे प्रोजेक्ट का कैलकुलेट नहीं होगा। ये स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन सिर्फ उस पार्ट का होगा जो बिल्डर और इंडिविजुअल के बीच में डिसाइड हुआ है, एग्रीमेंट हुआ है कि 200 फ्लैट्स में से फॉर एग्जांपल अगर 20 फ्लैट उस इंडिविजुअल को रखने हैं या फिर 25 फ्लैट उस इंडिविजुअल को रखने हैं, तो उन 25 फ्लैट्स की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन ही सिर्फ हम लेंगे, पूरे प्रोजेक्ट की स्टैम्प वैल्यूएशन कंसिडर नहीं करेंगे। हाँ जी, क्या होगा अगर जो प्रोजेक्ट है वो एज पर एग्रीमेंट एग्जीक्यूट नहीं होता है और इंडिविजुअल कंप्लीशन से पहले ही अपनी लैंड किसी और को ट्रांसफ़र कर देता है, उस केस में क्या होगा? उस केस में Section 45(5A का बेनिफिट सबसे पहले तो नहीं मिलेगा। आप special tax regime का benefit in case of joint development agreement claim नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे जो capital gain की कैलकुलेशन होगी in the hands of individual, जो लैंड कंप्लीशन से पहले ही ट्रांसफ़र कर दिया है जिसने, उसके हैंड्स में नॉर्मल मैनर में capital gain कैलकुलेट किया जाएगा और जब ये लैंड ट्रांसफ़र हो जाएगा उस समय पे capital gain की टैक्सेबिलिटी आ जाएगी। तो यहाँ पे 45(5A का बेनिफिट इस इंडिविजुअल को नहीं मिलेगा अगर कंप्लीशन से पहले ही वो लैंड किसी और को ट्रांसफ़र कर देता है। ऐसा बहुत बार हो जाता है कुछ केसेस में जहाँ पर कैश क्रंचेज आ जाते हैं, बिल्डर डाइवर्जन ऑफ फंड्स में इन्वॉल्व हो जाते हैं, प्रोजेक्ट के फंड दूसरे प्रोजेक्ट में लगा देते हैं। तो यहाँ पे इस केस में रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स फेल हो जाते हैं। तो जहाँ पर रियल एस्टेट प्रोजेक्ट फेल हो जाता है उस केस में जो लैंड ओनर है वो लैंड कंप्लीशन से पहले ही बेचने की कोशिश करता है ताकि मैं इसको बेच के इस प्रोजेक्ट से बाहर निकल जाऊँ। अगर ऐसा है तो Section 45(5A का बेनिफिट उस इंडिविजुअल को नहीं मिलेगा। हाँ जी, तो ये था Section 45(5A के बारे में, capital gain in case of joint development agreements between individual and developer और बिल्डर। अगर आपकी 45(5A से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप comment box में कमेंट करके वो क्वेरी हमसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर भी करें और अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you. हम लाते रहेंगे आपके लिए ऐसे ही interesting knowledgeable videos. Thanks a lot, bye.